वास्तु में सीढ़ी का सबसे उत्तम स्थान और कहां हम सीढ़ी ना बनाएं, साथ ही ये देखेंगे कि उत्तर मुखी घर है तो सीढ़ी कहां बनाएं, पूर्व मुखी घर है तो सीढ़ी कहां बना सकते हैं, उसी प्रकार से दक्षिण और पश्चिम मुखी घर है तो सीढ़ी हम कहां बना सकते हैं। तो सबसे पहले जानें कि हम को सीढ़ी कहां नहीं बनाना चाहिए। कभी भी सीढ़ी वायव्य कोण में, मध्य में और आग्नेय कोण में कभी भी सीढ़ी का निर्माण ना करें। यहाँ आपको यदि सीढ़ी बनाते हैं तो ये आपको बहुत अधिक खर्चे कराएगा, अनावश्यक भागदौड़ कराएगा और आपके घर में समस्याएं आती रहेंगी। उसी प्रकार से उत्तर, ईशान कोण और ये पूर्व, यहाँ से यहाँ तक की स्थिति में भी सीढ़ी का निर्माण ना करें, क्योंकि ये आपको आर्थिक नुकसान देगा और आर्थिक नुकसान के साथ साथ आपको ये बहुत ही अधिक परेशानी उत्पन्न करेगा, मानसिक, शारीरिक अनेक प्रकार के कष्ट आपको देगा। तो इस दिशा में भी आप सीढ़ी का निर्माण ना करें। आग्नेय कोण में भी सीढ़ी का निर्माण ना करें, यहाँ अग्नि भय, चोरी की संभावना आपको रहेगी। मध्य स्थल में कभी भी भूलकर भार या सीढ़ी का निर्माण ना करें। तो सीढ़ी का निर्माण करने की उत्तम दिशा है पश्चिम से लेकर नैऋत्य कोण से दक्षिण तक की स्थिति में। यहाँ से यहाँ तक कहीं भी आप पश्चिम में बना लें, नैऋत्य कोण में बना लें या दक्षिण में बना लें, ये उत्तम और धनदायक स्थिति होती है। लेकिन यदि आपका घर उत्तरमुखी है तो उत्तरमुखी होने पर आपको सीढ़ी का निर्माण यदि गेट के पास ही आपको करना है तो उसके लिए ये जगह है। वैसे श्रेष्ठ होता है कि आप घर के अंदर से, उत्तरमुखी घर है तो घर के अंदर से सीढ़ी का निर्माण करें या गलियारा छोड़ करके सीढ़ी का निर्माण करें। तो ये देखें कि यदि उत्तर में आप गेट के पास ही सीढ़ी का निर्माण करें करना चाहते हैं तो यहां से यहां तक की जगह आपके लिए उचित स्थिति बनती है। वैसे तो यहां बनाना उतना उत्तम नहीं होता है, पर फिर भी आप उत्तर में यहां पर बना सकते हैं। उसी प्रकार से यदि आपका पूर्वमुखी घर है और आप सीढ़ी बनाना चाहते हैं तो ये स्थान आप सीढ़ी के लिए कुछ सावधानियों के साथ आप यहां पर बना सकते हैं, क्योंकि इसमें भार नहीं होना चाहिए। ध्यान करें कि इस सीढ़ी में बहुत अधिक भार, हैवी कंस्ट्रक्शन इसको ना कराएं, हल्के फुल्के सीढ़ी का निर्माण यहां पर करा सकते हैं। उसी प्रकार से यदि दक्षिण मुखी आपका घर है तो निश्चित रूप से आपके लिए बहुत अच्छा अवसर है कि यहां पर आप सीढ़ी इस तरफ बनाएं, इस तरफ ना बनाएं। उसी प्रकार से पश्चिम मुखी घर है तो आपके लिए इस तरफ सीढ़ी का निर्माण करें, ये आपके लिए बहुत उत्तम होगा, धनदायी होगा, फलदायी होगा, आपके घर में स्थिरता प्रदान करेगा। और कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट्स में करें। मेरे अन्य वीडियो को इसके संबंध में जरूर देखें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।